जय श्री कृष्ण, आप सभी को कैसे हैं आप? जय माता दी। नवरात्रों की नवमी तिथि आ चुकी है। जी हाँ, शारदीय नवरात्रों की अष्टमी तिथि हो गई, कन्या पूजन होगी। जिनके घर में नौमी तिथि के दिन भी कन्या पूजन किया जाता है वो कर लीजिए। और साथ में आज मैं आपके साथ कुछ ऐसा उपाय शेयर कर रही हूँ जो कि ज्वारे, जैसे कि नवरात्रों का जब पर्व शुरू होता है तो पहले दिन ही खेतरी बोई जाती है, जिसे कि ज्वारे बोए बोना कहा जाता है। तो उस ज्वारों का क्या करें आप? तो आज इसी ज्वारों का कर लीजिए एक ऐसा अचूक सा उपाय जिससे कि आपके घर में अगर सुख समृद्धि या धन को लेके कोई भी समस्या चल रही है वो सारी दूर हो जाएगी। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, कमेंट्स बॉक्स में जय श्री कृष्णा जय माता दी ज़रूर लिखें। आपके घर में माँ दुर्गा की असीम कृपा दृष्टि सदैव बनी रहेगी। तो आज जो मैं खास उपाय लेके आई हूँ वो ज्वारों का है। देखिए, जब हम जौ को बोते हैं तो वो ब्रह्मा जी का स्वरूप माना जाता है कि ब्रह्मा जी के स्वरूप में हम इन्हें बो रहे हैं, उत्पत्ति हो रही है हमारे घर में, एक ऐसी उत्पत्ति जो हमारे घर में सुख समृद्धि का वास करेगी। माता रानी हमारे घर में सदैव वास करें, उनकी कृपा दृष्टि बनी रहे। तो कलश स्थापना और जो की जो पूजा आराधना सबसे सर्वप्रथम की जाती है नवरात्रों में, उसके बाद माँ की पूजा आराधना की जाती है। तो कई लोगों के प्रश्न आते हैं इस नारियल का जो हम कलश के ऊपर नारियल रखते हैं और फिर इस जौ का हम क्या करें। तो इस नारियल और जौ का आज मैं आपको बताने जा रही हूँ। देखिए, नारियल जो रखा है कलश के ऊपर, इसे आप प्रसाद स्वरूप ग्रहण कर सकते हैं। कन्या पूजन के समय आप इन्हें कन्याओं को बांट भी सकते हैं या तो फिर आप इन्हें जल प्रवाहित भी कर सकते हैं। तो ये आपकी अपनी मन की इच्छा है कि आप इसके साथ क्या करते हैं, कि आप इस नारियल को प्रसाद स्वरूप ग्रहण कर सकते हैं या तो आप जल प्रवाहित करें या तो जब कन्या पूजन करते हैं तो आप उनमें बांट भी सकते हैं। अब बात आती है कलश के में जो जल भरा है उस जल का क्या करें। तो मैं आपको बता दूं कि उस जल का छिड़काव अपने पूरे घर में करें और जो बच जाता है जल वो आप किसी भी वृक्ष में डाल दें, पैरों में ना पड़े, इस बात का आप ध्यान रखें। और आपने इस कलश के अंदर जो भी सामग्री डाली है, जैसे कि अगर आपने सुपारी, कौड़ी और कमलगट्टा, हल्दी, हल्दी तो आप देखिए घर में खाने में प्रयोग कर लें, बाकी की चीज़ें अगर चांदी का सिक्का, एक रुपये का सिक्का, इस तरह की चीज़ें अगर आपने इसके अंदर डाली थी कलश में तो आप इन्हें निकाल लें। जैसे कि अब ये चीज़ें हैं, चांदी का सिक्का है यानी तो आप एक रुपये का सिक्का, सुपारी, इसके अंदर आपने डाला होगा एक हल्दी की गांठ, वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लौंग भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप, कमल गट्टा, आप ये चीज़ें जो कौड़ी हैं, ये चार चीज़ें, सुपारी, कमल गट्टा और कौड़ी और जो सिक्का है वो, आप ये चीज़ें तो अलग से लेकर अपने पास रख लें। और जो ये जो खेतरी आपने जो बोए हैं, इस जो से आपने करना है, ये जो पहले तो आप किसी भी कन्या से इसे तोड़वा लीजिए, इसे हिला लें और हिलाने के बाद जब कलश आपका हिल जाए और जब आप इसमें से जो थोड़ी सी तोड़ के माता रानी के चरणों में ज़रूर अर्पण करें।
इस जौ को थोड़ा सा लेकर आप अपने मुख्य दरवाजे पर भी बांध सकते हैं, अपने मुख्य दरवाजे पे आप रख दें। इससे क्या होगा, आपके घर में कोई भी नेगेटिविटी प्रवेश नहीं करेगी। और थोड़ा सा आप जौ ले लें, जो आपने सामग्री कलश में डाली थी उसी कलश में ये जौ करके फिर आप इसे लाल कपड़े में बांधे। अपनी इच्छा मनोकामना जो भी धन संबंधी समस्या है उसे दूर करते हुए माता रानी से प्रार्थना करें और इसे उठा के फिर आप अपनी तिजोरी में, आप जहाँ भी पैसा रखते हैं, लॉकर है, तिजोरी है, कोई डब्बा है, आप जहाँ भी रखते हैं वहाँ पे ज़रूर से ज़रूर इस पोटली को रख दें। इससे माता रानी की कृपा दृष्टि आप पर बनी रहेगी, आपके घर में सदैव माता रानी की कृपा दृष्टि रहेगी। और जो जौ को आपको प्रवाहित करना है वो मैं आपको समय बता देती हूँ। तेईस अक्टूबर के दिन करना है आपने। तेईस अक्टूबर को शाम को पाँच बज के चवालीस मिनट से लेकर चौबीस अक्टूबर को दिन का जो समय है तीन बज के चौदह मिनट तक, इस समय के बीच में आप जौ को जल प्रवाहित कर सकते हैं। आपने जो कलश स्थापना करी हुई थी उसे आप हटा सकते हैं। जो भी चीज़ें आपने पूजा की सामग्री रखी थी, चौकी लगाई थी, उस चौकी को आप हटा के वहाँ पे फिर जब आप हटाते हैं तो उस जगह पे आपने क्या करना होता है, एक दीपक ज़रूर से ज़रूर प्रज्वलित कर दिया करें माता रानी के नाम से। अगर आपने कोई चौकी लगाई है, अगर आप अपने मंदिर में करें तो वो तो कोई बात नहीं है। अगर आप कहीं चौकी लगा के करते हैं तो जब आप चौकी लगा रहे तो वहाँ पे लीपने के मतलब साफ करने के बाद वहाँ पे एक दीपक ज़रूर जला दें। और जो आपकी अखंड जोत में बाती बच जाती है उस बाती का क्या करना है ये भी मैं आपको बता दूं। जो तेल बच जाए वो आप रख सकते हैं, आपको कोई परेशानी तकलीफ हो तो आप इस तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो बाती बचती है अखंड जोत के अंदर, उस बाती का क्या करना है, देखिए ये जो बाती है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण और बहुत ही ज़्यादा सिद्ध हो जाती है। इस बाती को आप अपनी कलाई पे बांध ले, बहुत ही अच्छा रक्षा सूत्र हो जाता है। आपकी बॉडी की जितनी नेगेटिविटी है वो दूर निकलती है, आपको हर एक कार्य में सफलता मिलती है। तो इस जो धागे को आपने डाला है बाती के अंदर, इसे निकाल के आप परिवार का किसी भी सदस्य को बांध सकते हैं, खुद भी पहन सकते हैं। तो इस तरह से आप इस बाती का प्रयोग कर लें। तो इस तरह से आप इन चीज़ों का इस्तेमाल करें। माता रानी हमेशा आपके ऊपर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखेंगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अब मुझे आगे दीजिए, फिर आती कुछ ऐसी ज्योतिष उपाय के साथ में। जय श्री कृष्ण, आप सभी को जय माता दी।